प्रभात बच्चों, मैं सपना यादव, कक्षा सात की संस्कृत अध्यापिका। बच्चों, क्या आप बता सकते हैं अब तक हमने कितने पुरुषों का अध्ययन किया है? जी हाँ, एक पुरुष का अध्ययन किया है। क्या नाम है उसका? प्रथम पुरुषः। ठीक है, प्रथम पुरुष को हम किस दूसरे नाम से जानते हैं? अन्य पुरुष के नाम से। बच्चों, प्रथम पुरुष में हमने किन का अध्ययन किया था? यस, कर्ताओं का अध्ययन किया था। कर्ताओं में हमने कौन कौन से कर्ताओं का अध्ययन किया था? संज्ञा कर्ता और सर्वनाम कर्ता का। आज हम किसका अध्ययन करेंगे? उससे अगले पुरुष का, जिसका नाम बता सकते हैं? जी हाँ, मध्यम पुरुष का। तो आज हम मध्यम पुरुष का अध्ययन करेंगे। तो चलिए चलते हैं अपनी विषय वस्तु पर।
पाठ चार, मध्यम पुरुषः उभयलिंगयो। मध्यम पुरुष के कर्ता। कि मध्यम पुरुष के कर्ता हम यहाँ पर तीनों वचनों में देखेंगे, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन में। एक वचन में मध्यम पुरुष का कर्ता होता है त्वम, जिसका अर्थ है तुम। द्विवचन में युवाम, जिसका अर्थ है तुम दोनों, और बहुवचन में होता है यूयम, जिसका अर्थ है तुम सब। अब इन मध्यम पुरुष के कर्ताओं के साथ हम मध्यम पुरुष की क्रिया देखते हैं। त्वम के साथ हम लगाते हैं धातु में सी प्रत्यय, युवाम के साथ हम लगाते हैं धातु में थ विसर्ग प्रत्यय, और यूयम के साथ हम धातु में लगाते हैं थ। तो त्वम पठसि, युवाम पठतः और यूयम पठत। इस तरह से हम मध्यम पुरुष के कर्ता के साथ मध्यम पुरुष की ही क्रिया का प्रयोग हम करेंगे। मध्यम पुरुष का प्रयोग पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों के लिए होता है। मध्यम पुरुष के कर्ता के साथ मध्यम पुरुष की ही क्रिया का प्रयोग होता है। जैसे त्वं पठसि, तुम पढ़ते हो। युवाम पठतः, तुम दोनों पढ़ते हो। यूयम पठतः, तुम सब पढ़ते हो। अपनी पाठ्यपुस्तक के अन्य उदाहरण देखते हैं। मध्यम पुरुष एक वचन के। त्वं खादसि, तुम खाती हो। त्वं हससि, तुम हंसते हो। त्वं पिबसि, तुम पीते हो। त्वं पश्यसि, तुम देखते हो। त्वं स्मरसि, तुम याद करती हो। त्वं नृत्यसि, तुम नाचती हो।
त्वं क्रीडसि, तुम खेलते हो। त्वं बालः असि, तुम बालक हो। त्वं कन्या असि, तुम लड़की हो। अब देखते हैं मध्यम पुरुष द्विवचन के रूप। युवाम तिष्ठतः, तुम दोनों बैठते हो। युवाम धावतः, तुम दोनों दौड़ते हो। युवाम लिखतः, तुम दोनों लिखते हो। युवाम हसतः, तुम दोनों हंसते हो। युवाम तरतः, तुम दोनों तैरते हो। युवाम स्मरतः, तुम दोनों याद करते हो। युवाम बालिके स्तः, तुम दोनों बालिका हो। युवाम गायतः, तुम दोनों गाते हो। युवाम गायकौ स्तः, तुम दोनों गायक हो। युवाम पिबतः, तुम दोनों पीते हो। अब देखते हैं मध्यम पुरुष बहुवचन के रूप। यूयम पठतः, तुम सब पढ़ते हो। यूयम आगच्छतः, तुम सब आते हो। यूयम चलतः, तुम सब चलते हो। यूयम वसथ, तुम सब रहते हो। यूयम धावथ, तुम सब दौड़ते हो। यूयम त्यजतः, तुम सब त्यागते हो या फिर छोड़ते हो। त्यागना और छोड़ना एक ही बात है। यूयम रक्षतः, तुम सब रक्षा करते हो। यूयम सैनिकः स्तः, तुम सब सैनिक हो। यूयम नमतः, तुम सब नमस्कार करते हो। यूयम शिक्षिका स्तः, तुम सब शिक्षिका हो। अब देखते हैं शब्दार्थ। शब्दार्थ अपनी पाठ्यपुस्तिका में से है। यच्छसि, तुम देते हो या देती हो। You give. तिष्ठतः, तुम दो ठहरते हो या ठहरती हो। You to stay. तरतः, तुम दो तैरते हो। You to swim. बसतः, तुम सब रहते हो या रहती हो। All of you live. त्यजतः, तुम सब छोड़ते हो। All of you leave. स्थ, तुम सब हो। All of you are. अभ्यास कार्य संप्रति लेख नियम के प्रश्न। प्रश्न एक, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध कीजिए। यहाँ पर रेखांकित शब्द को कर्ता के अनुसार शुद्ध करके लिखना है। त्वम पठसी, त्वम के साथ धातु में सी आता है तो त्वम पठसी ही रहेगा। युवाम बदत, युवाम के साथ धातु में थ विसर्ग होता है तो युवाम बदतः।
तौ गुरुं नमतः, तौ के साथ धातु में त विसर्ग आता है तो तौ गुरुं नमतः। त्वं पश्यतः, तम के साथ सी प्रत्यय होता है तो त्वं पश्यसि। ते पुस्तकम पठसि, ते के साथ धातु में अंति प्रत्यय होता है तो ते पुस्तकम पठन्ति। त्वं क्रीडन्ति, त्वं के साथ धातु में सी तो त्वं क्रीडसि। प्रश्न दो, निर्देशानुसार वचन बदलकर वाक्यों को लिखिए। यहाँ हमें वाक्यों के वचन बदलने हैं। त्वं गच्छसि को बदलना है बहुवचन में। त्वं का बहुवचन यूयम और यूयम के अनुसार गच्छत। यूयम हसत जिसे बदलना है एक वचन में, यूयम का एक वचन होगा त्वम, त्वम के अनुसार हससी, त्वम हससी। ते धावंती जिसे बदलना है द्विवचन में, ते का द्विवचन तौ, तो तौ के अनुसार धावतः। युवाम पठतः जिसे बदलना है एक वचन में, युवाम का एक वचन होता है त्वम और त्वम के अनुसार पठसी, त्वम पठसी। तौ क्रीडतः को बदलना है बहुवचन में, तौ का बहुवचन ते और ते के अनुसार क्रीडन्ति। अब देखते हैं भाषा अवबोधनम के प्रश्नों को। भाषा अवबोधनम अभ्यास कार्य। प्रश्न एक, उचित धातु रूपों से रिक्त स्थान भरिए। यहाँ ब्रैकेट में कुछ धातु हैं जिनके हमें धातु रूप बनाने हैं कर्ता के अनुसार। देखिए, त्वम, त्वम के साथ धातु में सी प्रत्यय लगता है, त्वम पठसी। त्वम लिख है तो त्वम लिखसी। युवाम के साथ धातु में थ प्रत्यय लगता है तो युवाम चलथः। यूयम नी, नी परिवर्तनीय धातु है जो न्याय में परिवर्तित हो जाती है तो धातु रूप बनेगा यूयम नयथ। दृश्य भी परिवर्तनीय धातु है जो पश्य में परिवर्तित हो जाती है तो यूयम में धातु में थ लगता है तो पश्यत, यूयम पश्यत। युवाम गम, गम यहाँ पर परिवर्तनीय धातु है जो गच्छ में परिवर्तित हो जाती है तो युवाम गच्छथः। प्रश्न दो, कर्ता पद लिखिए। यहाँ पर आपको क्रिया के अनुसार कर्ता भरना है। पहला है स्मरसी, सी प्रत्यय है तो त्वम लगेगा, त्वम स्मरसी। यच्छतः, थ विसर्ग है तो जो युवाम के साथ लगता है तो युवाम यच्छतः। कुरुत यूयम कुरुत। बदसी त्वम बदसी। रक्षत यूयम रक्षत। खादतः युवाम खादतः।
प्रश्न तीन, उचित मिलान कीजिए। यहाँ पर कर्ता को क्रिया से मिलाना है कि किस कर्ता के साथ हम कौन सी क्रिया लगाते हैं। तौ तौ के साथ लगाते हैं धावतः, त्वम के साथ क्रीडसी, सह के साथ गच्छति और यूयम के साथ हसथ और ते के साथ पतत, क्योंकि ये ते द्विवचन नपुंसकलिंग का शब्द है, इसलिए द्विवचन की क्रिया पतत का प्रयोग करेंगे। अब चलते हैं अपने अंतिम प्रश्न की तरफ। प्रश्न चार, संस्कृत में अनुवाद कीजिए। हमें यहाँ वाक्य दिए हुए हैं हिंदी में, उनका हमें संस्कृत में अनुवाद करना है। तुम खेलते हो, तुम के लिए त्वम खेलते हो क्रीडसी। तुम सब घूमते हो, तुम सब के लिए यूयम घूमते हो भ्रमथ। तुम दोनों पढ़ते हो, तुम दोनों के लिए युवाम पढ़ते हो पठथः। वे दोनों दौड़ते हैं, वे दोनों के लिए तौ दौड़ते हैं धावते हैं। वे सब चित्रकार हैं, वे सब के लिए ते चित्रकार चित्रकारम है के लिए लगाएंगे हम संति, वे ते चित्रकारम संति।
आज का कार्य यहीं समाप्त होता है। मिलते हैं फिर से एक नई विषय वस्तु के साथ। धन्यवाद।